हेलो एवरीवन, सभी का welcome करता हूँ एक दिन के ब्रेक के बाद। आज की क्लास को शुरू करेंगे 22 जुलाई के फर्स्ट एडिटोरियल के साथ द हिंदू के Clear-Headed Approach इसका टाइटल है। ये आर्टिकल लिखा गया है सुप्रीम कोर्ट के एक बहुत ही वेलकमिंग डिसीजन पे, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात पुलिस की तानाशाही जो अप्रोच है बेल को लेकर के, जमानत को लेकर के, उस पर सवाल उठाए हैं और साथ ही साथ पुलिस को लताड़ लगाई है। शुरू करते हैं लीगल एडिटोरियल आज का। आप बोलते हो ना कभी कभी सर लीगल एडिटोरियल पढ़ाओ, तो ये लीगल वाला है। कोशिश करेंगे इसको जितना सिंपल लैंग्वेज में हो सके प्रोसेस करने की। क्लास को शुरू करना है अपने क्विज के साथ में। सिर्फ यहाँ पे आप ट्रांसलेशन करते मत रह जाना, साथ साथ में ग्रामर, वोकैब, हर चीज़ को लेकर के चलना है। इस क्विज को क्लास के लास्ट में एक ट्राई देंगे, सात में से सात अपने को मार्क्स मिलने चाहिए। चलिए आइए कुछ नया सीखते हैं। ऑलराइट, कह रहे जी Clear-Headed Approach. देखिए हेडेड का मतलब होता है सर वाला, दिमाग वाला, और क्लियर मतलब साफ। हर वो अप्रोच Clear-Headed Approach होगी जिसमें आपका दिमाग साफ है, रैशनल है, लॉजिकल है, अनबायस्ड है, काम एंड कंपोज्ड है। कह रहे जी बहुत ही साफ सुथरी सी अप्रोच, बहुत ही अनबायस्ड और काम अप्रोच हमें सुप्रीम कोर्ट की तरफ से देखने को मिली है। और बात कर रहा है on the judiciary, the police and the grant of bail. बात हो रही है जुडिशरी की, न्यायपालिका की, पुलिस की और बेल को दिए जाने के काम की, ग्रांट ऑफ बेल की। तो सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत ही अच्छे तरीके से गुजरात पुलिस को समझाया है कि आप कानून को हाथ में लेकर के तानाशाही ना करें, बेल दिया जाना हर आदमी का अधिकार है और इस अधिकार से आप उसको वंचित नहीं कर सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखो मेरी क्वेश्चंस पूछने की आदत है और वो इसलिए कि मैं आपको थोड़ा सा इंसाइट करूं, है ना, ओरिजिनल लर्न जो है लर्निंग में। ये Clear-Headed वर्ड मैंने आपको आज बता दिया, ठीक है, लेकिन एक ऐसा ही वर्ड मैंने आपको पहले करवाया हुआ है और वो हेडेड नहीं है, वो हैंडेड है। लिख देता हूँ यहाँ पे हैवी हैंडेड, हैवी हैंडेड। जो बच्चे मेरे साथ क्लास में रेगुलर हैं आपको तो ये वर्ड कम से कम आना ही चाहिए, और जिनको नहीं आता है अभी सर्च करो इसको गूगल पे और इसका मीनिंग निकाल करके कमेंट्स में डालो। Clear-Headed कोई और चीज़ है, हैवी हैंडेड ये अलग वर्ड है, ये डिफरेंट चीज़ है। बढ़े आगे, सेशन को इंटरेक्टिव बनाया करो, भले ही ये लाइव नहीं होता है लेकिन कोशिश मेरी यही होती है कि आपका दिमाग जो है ना साथ साथ चलता रहे जैसे जैसे क्लास चल रही है। टाइटल पैराग्राफ को देखेंगे, कह रहा है जी bail should not be denied merely because police object to it strongly. कह रहा है जो बेल है ना उसको डिनाई नहीं करना चाहिए, किसी भी अपराधी को या किसी भी अभियुक्त को जमानत जो है देने से इनकार नहीं करना चाहिए, महज इसलिए, मेयरली because, merely मतलब महज, because मतलब क्योंकि, महज क्योंकि या महज इसलिए कि जो पुलिस है वो ऑब्जेक्ट करती है इस बेल को, वो इस बेल के खिलाफ है बहुत कड़े तरीके से, स्ट्रांगली।
तो बेल दिया जाना हर अभियुक्त का अधिकार है। ऐसा नहीं है कि पुलिस वाले कोर्ट को बोल रहे हैं कि मत दो बेल, मत दो बेल, तो कोर्ट बेल ही नहीं देगी। सिर्फ यही रीज़न नहीं होगा बेल ना देने का, बेल ना देने के पीछे एक सॉलिड रीज़न होना चाहिए। पुलिस वाले तो झूठ भी बोल सकते हैं ना किसी भी आदमी को बेल ना दिलवाने के लिए। तो बेल आपका सब्जेक्ट है, शुड नॉट बी डिनाइड इसकी वर्ब है। पुलिस आपका दूसरा सब्जेक्ट है बिकॉज कंजंक्शन के बाद, और ऑब्जेक्ट इसकी वर्ब है। पुलिस एक ऐसा नाउन है जो कि प्लूरल में यूज़ किया जाता है 99.99999 केसेस में। वो 0.001 वाला केस आपको करवाया हुआ मैंने, ठीक है। पुलिस एक ऐसा नाउन है जो कि आपको लगभग 100% केसेस में एक प्लूरल नाउन की तरह काम करता हुआ मिलेगा। वर्ब देखो प्लूरल है इसकी, ऑब्जेक्ट्स नहीं लिखा हुआ। क्या आप मुझे 5 ऐसे नाउन्स बता सकते हैं जो देखने में तो सिंगुलर लगते हैं, सुनना, देखने में तो सिंगुलर लगते हैं लेकिन होते वो प्लूरल है। 5 4 3 2 जितने भी आते हो दिमाग में, सोचो, आराम से सोचो, मैं भी करवाऊंगा, और जिसको आ जाए दिमाग, दिमाग में बैठ जाए कमेंट्स में डालना। चलो देखो जी, ऐसे पुलिस जैसे दूसरे नाउन्स हैं पीपल, ठीक है। फिर एक नाउन है जेंट्री। पीपल का मतलब तो आप समझते ही हैं, लोग। जेंट्री का मतलब होता है कुलीन लोग, किसी भी एरिया के, किसी भी सिटी के सबसे पैसे वाले खानदानी लोग, समझ पा रहे हैं ना, पैसे वाले लोग, खानदानी लोग, अरिस्टोक्रेट्स। फिर एक नाउन है अपने पास वर्मिन। वर्मिन का मतलब होता है छोटे छोटे कीड़े, है ना, ये एक स्पेशल टाइप के कीड़े होते हैं, जोंक जैसे या दीमक जैसे, ऐसा समझ लो। तो ये वर्मिन हमेशा प्लूरल होगा, उन कीड़ों के ग्रुप को वर्मिन बोलते हैं। फिर एक वर्ड है पोल्ट्री। पोल्ट्री का मतलब आप जानते हैं, मुर्गे मुर्गियां जो किसी फार्म में पाले जाते हैं अंडों के लिए या मीट के लिए, है ना, पोल्ट्री। और लास्ट में जो वर्ड है अपना कौन सा है, कैटल। अब कैटल जो है ना, कैटल का मतलब होता है कई सारे जानवर, गायें भैंसे, है ना। तो कैटल्स लिखने की ज़रूरत नहीं है, कैटल वर्ड ही अपने आप प्लूरल है, ये दिखता सिंगुलर है लेकिन वो प्लूरल लेगा। पोल्ट्रीज लिखने की ज़रूरत नहीं है, वर्मिन्स लिखने की ज़रूरत नहीं है, जेंट्रीज लिखने की ज़रूरत नहीं है, पीपल्स लिखने की ज़रूरत नहीं है। पीपल्स जो है वो एक वर्ड तो है लेकिन उसका मीनिंग कुछ और होता है, उसका मतलब होता है different different type of people, ठीक है। तो पीपल्स जो है उसको कंफ्यूज मत करना, उसका मीनिंग कुछ और होता है। चलिए ये कॉन्सेप्ट आपको हो गया रिपीट। अब जल्दी से एक नया कॉन्सेप्ट देखेंगे, काफ़ी दिनों बाद आ रहा है। यहाँ पे लिखा हुआ है ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट का मतलब होता है किसी को अपोज करना, लेकिन अगर मैं यहाँ अपोज लिख दूँ, अपोज लिख दूँ तो फिर ये टू निकल जाएगा, ये टू निकल जाएगा। देखो यहाँ लिखा भी हुआ है अपोज बेल, यहाँ पे कोई टू बीच में नहीं लगाया गया। तो ऐसा क्यों? ऑब्जेक्ट के बाद में टू लग रहा है, अपोज के बाद में टू नहीं लग रहा।
तो इस कॉन्सेप्ट को समझेंगे फटाफट से, बहुत दिनों बाद आया है। इंग्लिश में बहुत सारी ऐसी वर्ब्स हैं जो एक दूसरे की सिनोनिमस हैं। सिनोनिमस समझते हैं ना, दोनों का मीनिंग सेम है। आंसर का मीनिंग भी जवाब देना, रिप्लाई का मतलब भी जवाब देना, अवेट का मतलब भी इंतजार करना, वेट का मतलब भी इंतजार करना। ऑब्जेक्ट और अपोज भी एक दूसरे को क्या है, सिनोनिमस मीनिंग देते हैं। लेकिन जो लेफ्ट साइड में वर्ब्स लिखी हैं मैंने इन दोनों कॉलम्स में, वो वर्ब्स ट्रांजिटिव हैं और कोई प्रेपोजिशन अपने बाद नहीं लेंगी। राइट साइड की जो वर्ब्स हैं, राइट साइड की जो वर्ब्स हैं वो इनट्रांजिटिव हैं, उनके बाद का प्रेपोजिशन फिक्स्ड है। तो अपोज वर्ब का मतलब है विरोध करना, लेकिन बिना किसी टू के आएगी ये वर्ब। लेकिन ऑब्जेक्ट वर्ब का मतलब होता है विरोध करना टू के साथ। रिसेंबल का मतलब है वैसा ही दिखाई देना, लेकिन रिसेंबल के बाद में टू मत लगाओ। बी सिमिलर के बाद में टू लगता है, he is similar to her, this thing is similar to that thing, है ना, टू सिमिलर टू। रिसेंबल के लिए आपको टू लगाने की जरूरत नहीं है। अब आप बोलोगे सर मैं याद कैसे करूंगा, तो नौ वर्ब्स हैं, कम से कम एक साल में ये कॉन्सेप्ट आपको नब्बे बार करवाया जाता है। ये नौ वर्ब्स नब्बे बार आप देखोगे, याद करनी पड़ेगी, याद कर लो इनको, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो इसका, लिस्ट का, क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। स्टूडेंट्स आर वेटिंग या awaiting for their exam result. Student इंतजार कर रहे हैं अपने एग्जाम के रिजल्ट का। क्या लगाऊं यहाँ पे? फोर लग गया ना, फोर लग गया, तो इंतजार करने के लिए वेट फॉर लगाना पड़ेगा। फोर तो आप लगा ही चुके हो, तो अवेटिंग फॉर गलत होगा, यहाँ आप लिखें waiting for. Some old tribes inhabit और लिव दिस एरिया, कुछ पुरानी जनजातियां इस एरिया में रहती हैं। इनहैबिट का मतलब रहना, लिव का मतलब रहना, लेकिन लिव इन दिस एरिया होता है, इनहैबिट के बाद इन नहीं आता। यहाँ पे इन लगाया नहीं हुआ तो आप चुपचाप इनहैबिट लगा दो, लिव नहीं लगा पाओगे बिना इनके। यू लिव इन समवेयर ना, आप कहीं रहते हो ना, I live in the house, I live in the jungle, forest, जहाँ भी आप रहते हो, तो इन तो लगा नहीं हुआ, तो उस केस में लिव आएगा नहीं। You are similar to my sister या you resemble to my sister, तो आप आर सिमिलर लिखेंगे, रिसेंबल अपने बाद टू नहीं लेता है, ऑफकोर्स यहाँ पे आर सिमिलर आपका आंसर बनेगा। चलिए कॉन्सेप्ट समझ गए आप, आगे बढ़ते हैं। इस कॉन्सेप्ट का सेकंड पार्ट भी है, लेकिन आज नहीं करवाएंगे, थोड़ा लंबा हो जाएगा, डोज ज़्यादा हो जाएगी। अब आगे बढ़ के इस आर्टिकल की सारी वोकैब देखेंगे ताकि आप इसको स्मूथली पढ़ सकें। क्लास को एक लाइक और एक शेयर ज़रूर से दें अगर आपको सच में लगता है कि कुछ अच्छा और क्वालिटी कंटेंट आप कंज्यूम कर पा रहे हैं। उसी के साथ में जिन प्यारे बच्चों को मॉक टेस्ट पासिस की ज़रूरत है तो टेस्ट बुक की सेल एक्टिव है, आज लास्ट डेट है इसको, जिसमें आपको एक साल का मॉक टेस्ट पास मिल रहा है तीन सौ चौदह रुपये के रिड्यूस्ड प्राइस पे। सत्तर हज़ार मॉक टेस्ट से भी ज़्यादा इसमें अवेलेबल होंगे आपको, सात सौ से ज़्यादा एग्जाम्स के। तो अब एसएससी, बैंकिंग सबका एक ही मॉक टेस्ट पास लेना है आपको, अलग-अलग नहीं लेना। इसका प्रो वर्जन डबल फोर नाइन में मिलता है, जिसमें आपको ये एडिशनल बेनिफिट होता है कि आप प्रीवियस ईयर पेपर्स को भी मॉक टेस्ट की फॉर्म में अटैम्प्ट कर सकते हैं। कोई भी पास आपको जो भी लेना हो कमेंट सेक्शन में जाएं, लिंक पे क्लिक करें टेस्ट बुक के और अपना कोड अप्लाई करें वाई टी टेन। जैसे इस कोड को लगाएंगे आपको मॉक टेस्ट पास दिखेगा तीन सौ चौदह रुपये के अंदर नॉर्मल वाला। और जो आपका दूसरा मॉक टेस्ट पास है वो आपको फोर डबल नाइन का दिखाएगा, लेकिन कोड लगाने के बाद the price will reduce to double four nine. Comment section में लिंक रखा है if you need the pass.
चलिए वोकैब शीट आज की Clear-Headed Approach. वर्ड है अपने पास पाँच। शुरू करेंगे एशू से। एशू का मतलब होता है किसी चीज़ से दूर रहना, अवॉइड करना, दूर रहना, अवॉइड करना। A civilized society should eschew violence. एक सभ्य समाज को वायलेंस से दूर रहना चाहिए या उसको अवॉइड करना चाहिए। एशू को शाई अवे फ्रॉम या शन करना भी बोलते हैं। शन इसका क्लोजेस्ट सिनोनिम है। एशू आप हर उस चीज़ को कर पाएंगे जो आप पहले करते थे, जिससे आप जुड़े हुए थे। अगर आप स्मोकिंग नहीं करते हैं ना, for example if you are not a smoker, तो आप ऐसा नहीं बोल सकते कि आई हैव एश्यूड स्मोकिंग। तो मेरा सवाल ये होगा फिर पीते कब थे? समझ पा रहे हैं मेरी बात को? जब पियोगे और पी के छोड़ोगे ना तभी एश्यू करोगे, शन अवे फ्रॉम करोगे, शाई अवे फ्रॉम करोगे, है ना। त्याग देना किसी चीज़ को अपनाने के बाद में, तभी इस वर्ड का इस्तेमाल करना है। तो ये बारीकियों को सीखना होगा आपको। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ, ब्रेक आउट ऑफ। देखिए एक चीज़ है और आपने उसको बॉक्स में बंद कर रखा है और वो बाहर आना चाहती है बॉक्स से, लेकिन आपने क्या बॉक्स को पकड़ के रखा हुआ है ऐसे जकड़ के कि बॉक्स को मैं बाहर भी नहीं आने दूंगी, मतलब बॉक्स को खोलने नहीं दूंगी। लेकिन अगर उस चीज़ को बाहर आना होगा तो वो कभी ना कभी बॉक्स को तोड़ के भी बाहर आ जाएगी। आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी? मैं प्रॉपर आपको एग्जांपल दे नहीं पा रहा हूँ, यही मेरे दिमाग में आया। ब्रेक आउट ऑफ का मतलब होता है किसी चीज़ का सीमाओं को तोड़ करके, लांग करके पार चले जाना, बहुत मोमेंटम, बहुत वेलोसिटी के साथ, या इसको बोलते हैं एस्केप करना। Education has helped millions break out of poverty. शिक्षा ने मदद किया है दसियों लाख लोगों की पॉवर्टी से ब्रेक आउट ऑफ करने में, पॉवर्टी के दायरे से बाहर निकलने में, एस्केप करने में। अगर आपको पॉवर्टी से बाहर निकलना है, आपको मतलब कोई भी आदमी जो गरीब है और एजु-, अच्छी एजुकेशन आप ले लेते हैं, क्वालिटी एजुकेशन, तो आप कैसे ना कैसे करके पॉवर्टी से निकल जाएंगे, अपना एक जो है सही स्टैंडिंग, सोशल और इकोनॉमिक स्टैंडिंग बना लेंगे। तो ऐसे इस वर्ड को आप यूज़ कर सकते हैं, फ्रेजल वर्ब को। इसको फ्ली करना है, लीव करना भी बोलते हैं। आज फ्ली नाम का सिनोनिम आर्टिकल में यू विल सी। चलिए नेक्स्ट वर्ड अपना फोर्ज। पिछले दस दिनों में दूसरी तीसरी बार आ रहा है ये। फोर्ज वर्ड के तीन मीनिंग्स हैं। पहला मीनिंग होता है जी किसी चीज़ को बहुत जोड़ तोड़ करके बनाना, किसी रिश्ते को, अलायंस को, कॉन्ट्रैक्ट को, डील को जोड़ तोड़ करके, मेहनत करके, है ना। Forge an alliance, forge a deal. और ये जो पहला वाला मीनिंग है ना, ये तीसरे वाले मीनिंग से बना है। फोर्ज वर्ड का लिटरल मीनिंग, लिटरल मीनिंग होता है लुहार के द्वारा लोहे पे चोट मार मार के लोहे को किसी जो है शेप में ढालना, है ना। लोहे की जो है छड़ की कटोरी बना देना, कटोरी का कुछ और बना देना, मार मार के, मार मार के, ठोक ठोक के। तो फर्स्ट और थर्ड मीनिंग जो है वो लिटरल और फिगरेटिव है। थर्ड में लिटरल बात हो रही है तोड़ने की, मारने की। फर्स्ट में आप जोर लगा के किसी चीज़ को ढाल रहे हो। सेकंड वाला मीनिंग इसका आज आप आर्टिकल में देखेंगे, इसका मीनिंग होता है जी किसी चीज़ को नकली जो है ना, अ, कागजात बनवाना, कोई कॉपी किसी कागज़ की बना लेना नकली, है ना, चार सौ बीसी के काम करना। तो he was accused of forging the property documents of his uncle. उस पर आरोप लगा फोर्ज करने का अपने अंकल के प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट्स को। तो आज आप सेकंड मीनिंग देखने वाले आर्टिकल में, फर्स्ट और थर्ड मैंने आपको बता दिया, ये आप नहीं देखेंगे।
जो सेकंड वाला मीनिंग है इसके सिनोनिम्स भी हैं, फैब्रिकेट, टेम्पर विद, मैनिपुलेट या फॉल्सिफाई। आज आप तीनों वर्ड्स आर्टिकल में देखेंगे। चलिए लास्ट वर्ड आज का, ये सेकंड लास्ट है, मैसेकर। मैसेकर का मतलब होता है नरसंहार, ब्लड शेड, बड़ी संख्या में लोगों की हत्या। कार्नेज भी बोल सकते हैं इसको। Civil wars often give birth to massacres. गृह युद्ध जो है अक्सर नरसंहारों को, मैसेकर्स को बर्थ देते हैं। मैसेकर को जिनोसाइड या ब्लड बाथ नाम से वर्ड, वर्ड से भी बताया जा सकता है। पोग्रोम इसका एक एडवांस सिनोनिम है जो मैंने आपसे क्विज में पूछा है। ये प्रोग्राम नहीं है, ठीक है, ये प्रोग्राम नहीं है, ये पोग्रोम है, पोग्रोम, ठीक है। तो इस वर्ड को थोड़ा ध्यान रखना। बाहर बारिश की आवाज़ आ रही है आपको? बहुत तेज़ बारिश हो रही है आज। लास्ट वर्ड आज का प्रोड। देखिए अंग्रेजी में दो वर्ड्स हैं, प्रोड और गोड, याद रखना इन दोनों को। P R O D, P R O D prod और G O A D goad. Prod और गोड का मतलब होता है नुकीली छड़, जिससे आप जंगली जानवरों को है ना रास्ता दिखाते हो। आपके पालतू जानवर है, आप जंगल में ले गए गाय भैंसों बकरियों को भेड़ों को, तो एक लकड़ी की छड़ रखोगे ना हाथ में, तो वो छड़ से आप उनको हिला हिला के सही रास्ते पे ले जाओगे। तो प्रोड और गोड नाम के दो नाउन से दोनों वर्ब्स भी बनती हैं, प्रोड एंड गोड। इसका मतलब होता है किसी को मोटिवेट करना, पुश करना किसी काम को करने के लिए। जैसे आप जानवरों को उस छड़ के सहारे, उस स्टिक के सहारे सही रास्ता दिखाते हैं। Increasing rate of crime against women has prodded the policy makers, makers कर लेना, makers into making harsher laws. बढ़ती हुई जो क्राइम की रेट है विमेन के खिलाफ, उसने प्रोड किया है, मोटिवेट किया है, पुश किया है हमारे पॉलिसी मेकर्स को, नेताओं को, कि वो कड़े कानून बनाएं, हार्शर लॉज को इनेक्ट करें। चलिए आज ये वर्ड आर्टिकल में देखेंगे गॉड, पूरी डिटेल में आपको करवाया है। वोकैब को ऐसे ही याद किया जा सकता है, वर्ड के पीछे जाओ, हिस्ट्री को समझो, यूज़ करना सीखो, सिनोनिम्स का कॉन्टेक्स्ट समझो। चार या पाँच ही दिन में पढ़ने हैं, बहुत हो जाता है छः महीने में। देखिए समरी ये है कि गुजरात की एक लॉयर कम एक्टिविस्ट हैं मैडम तीस्ता सेटलवाड, और ये गुजरात की आंखों की प्यारी हैं, आंखों की तारी हैं। गुजरात पुलिस, गुजरात प्रशासन इनसे इतना परेशान रहता है कि थोड़ा सा मौका मिलने पर ही इनको जेल में डालने की कोशिश करता है। समझ पा रहे हैं ना? रीज़न इसके लिए ये है कि ये तीस्ता जो है बहुत सारे प्रोटेस्ट करती है गुजरात में। दो हज़ार दो के दंगों के लिए आज भी गुजरात के उस वक्त के सीएम जो मोदी साहब हैं, नरेंद्र मोदी, और वहाँ की पुलिस को आज भी ये कोर्ट में घसीट करके लाने की कोशिश करती हैं। अब तीस्ता को हाल ही में किसी मामले में जेल में डाला गया पुलिस के द्वारा, और जेल से बाहर आने के लिए इनकी बेल को डिनाई किया जा रहा है हाई कोर्ट के द्वारा, क्योंकि पुलिस बार बार हाई कोर्ट से ये कहती है कि तीस्ता को आप बेल ना दें, तीस्ता एक खूंखार अपराधी हैं और ये औरत बाहर आ जाएंगी तो कोई बड़ा अपराध कर देंगी। अब सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले का संज्ञान लेते हुए पुलिस और वहाँ के प्रशासन दोनों को लताड़ लगाई है और उनसे पूछा है कि ये क्या खेल आपने लगा रखा है कानून का, कानून से खेलना बंद करें, बेल दिए जाने का अधिकार तीस्ता से आप नहीं ले सकते हैं, तीस्ता को जल्दी से जल्दी बेल पे छोड़ें। आज की टोन को वेलकमिंग टोन में लिखा गया आर्टिकल है।
सुप्रीम कोर्ट के इस डिसीजन को, इस पूरे ऑब्जर्वेशन को वेलकम किया जा रहा है। बाहर से शोर आ रहा होगा और ये शोर है बारिश का, है ना। बरसात थोड़ी धीमी हो जाएगी तो अपने आप कम हो जाएगा, ठीक है। शुरू करें आर्टिकल को। चलिए शुरू करते हैं। फाइनली मैंने आधा घंटा वेट किया लेकिन बारिश रुक नहीं रही है, तो बारिश में रिकॉर्ड करना पड़ेगा। कह रहा है जी, courts should adopt a clear headed and common sense approach while considering the grant of bail and should eschew the tendency to keep someone in prison merely because the police oppose bail with great vehemence. कह रहे जो कोर्ट्स हैं भारत की, जो न्यायपालिका है, जुडिशरी है, उसको अडॉप्ट करना चाहिए। अडॉप्ट करना समझते हैं ना, अपनाना किसी चीज़ को, उसको अपना लेना चाहिए एक क्लियर हेडेड और कॉमन सेंस अप्रोच को, ऐसी अप्रोच को जो बिल्कुल साफ सुथरे दिमाग की है, एकदम क्लियर है, कोई बायसेस उसमें नहीं है, और जो कॉमन सेंस वाली है, जो कि ऐसी उल्टी पुल्टी भी नहीं है। और ये कब अपनानी है अप्रोच? जब वो कंसीडर कर रही हों, विचार विमर्श कर रही हों, ध्यान कर रही हों बेल को ग्रांट देने पे, किसी को जमानत देने पे। और इन्हीं कोर्ट्स को एस्चू भी कर देना चाहिए, त्याग भी देना चाहिए अपने इस प्रवृत्ति या टेंडेंसी को, इस आदत को जो है किसी आदमी को कीप करने की या रखे रखने की, समवन किसी को प्रिजन में यानी जेल। और क्यों? महज इसलिए, मेयरली बिकॉज, क्योंकि पुलिस जो है वो अपोज कर रहे हैं इस बेल को, पुलिस वाले जो हैं विरोध कर रहे हैं बेल का बहुत जोरों शोरों से, विद ग्रेट वहेमेंस। वहेमेंस का मतलब होता है जील, पैशन, फर्वर, जोर शोर से जो काम करते हो वो वहेमेंस से करते हो। तो बहुत जोरों शोरों से पुलिस वाले अगर बेल के लिए मना बोल रहे हैं, शोर मचा रहे हैं, सिर्फ यही रीज़न नहीं हो किसी इंसान को बेल ना देने का। कोर्ट्स आपका सब्जेक्ट है, पहली वर्ब है इसकी शुड अडॉप्ट, दूसरी वर्ब है शुड एस्च्यू। अडॉप्ट करना यानी अपना लेना, एस्च्यू करना यानी त्याग देना। और किस चीज़ को, जो चीज़ आप ऑलरेडी कर रहे हो उसी को त्यागोगे ना, जो काम आपने कभी किया ही नहीं उसको कैसे एस्च्यू कर दोगे भाई। टेंडेंसी का मतलब होता है आपकी प्रोपेंसिटी, प्रवृत्ति, आदत, हैबिट्स, आपकी इंक्लिनेशन, किसी काम को करने का रुझान। चलिए, पुलिस हमेशा प्लूरल में यूज़ होगा, आपको बताए थे वो सारे नाउन्स ऑलरेडी। देखो प्लूरल वर्ब है इसकी। और अपोज अपने बाद में टू नहीं लेता है, लेकिन ऑब्जेक्ट अपने बाद में टू लेता है। और ये किस लिए होता है? इस वाले कॉन्सेप्ट की वजह से। चलो बढ़े आगे, स्क्रीनशॉट ले लो इसका एक अच्छा सा। आगे कह रहा है जी, in getting regular bail to activist Teesta Setalvad, the Supreme Court of India has effectively rebuffed the Gujarat police stand. कह रहा है जी बेल देने में या इस काम को करने में, इन ग्रांटिंग रेगुलर बेल, और किसको, इस एक्टिविस्ट मैडम तीस्ता को। कह रहा है इस काम को करने में जो हमारी न्यायपालिका है सुप्रीम कोर्ट, उसने असरदार तरीके से रिबफ कर दिया है, झुठला दिया है, डिसमिस कर दिया है, डिक्लाइन कर दिया है, रिजेक्ट कर दिया है। और किसको, गुजरात पुलिस के स्टैंड को, उनकी पोजीशन को। और स्टैंड क्या है गुजरात पुलिस का? स्टैंड ये है that the purported gravity of the offence she is accused of is enough to deny her bail.
कि जो कथित तौर पे ग्रेविटी है, गंभीरता है। ग्रेविटी का मतलब क्या होता है? एक तो गुरुत्वाकर्षण, ऊपर से कोई चीज़ नीचे गिरी ग्रेविटी की वजह से। दूसरा ग्रेविटी का मतलब होता है किस चीज़ में कितना वजन और कितनी गंभीरता है। तो पुलिस का ये कहना है कि जो कथित तौर पे जो रिपोर्टेड या परपोर्टेड ग्रेविटी है, सीरियसनेस है, तीस्ता सेटलवाड़ के इस ऑफेंस की, इस गुनाह की जिसके लिए उनको अंदर डाला है, which he is accused of, जिसके लिए वो अक्यूज की गई हैं, वो ग्रेविटी ही इनफ है, वो ग्रेविटी ही अपने आप में काफ़ी है डिनाई करने के लिए उनको बेल, मना करने के लिए उनकी जमानत। समझ में आ गया सेंटेंस? सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे स्टैंड को ही रिबफ कर दिया, इसको डिसमिस कर दिया, डिक्लाइन कर दिया कि आप ऐसा मत बोलो कि इनकी जो काम इन्होंने किया है बहुत बड़ा काम है, बहुत ख़राब काम है, इसलिए इनको बेल नहीं मिलेगी। बेल नहीं मिलने के कुछ और कारण होने चाहिए, वो कारण आपको अभी आगे बताए जाएंगे। Government, supreme court of India की वो होगी ये has plus V three perfect tense में। ग्रेविटी आपको बता दिया, किसी चीज़ की वजन या सीरियसनेस। ग्रेविटी की वर्ब है इस, शी की वर्ब है कि इज अक्यूज्ड, अक्यूज करना, किसी पे आरोप लगाना। फिक्स प्रीपोजिशन है इसके बाद में ऑफ, हमेशा आप देखेंगे। Listen to, accuse of, abide by, adhere to, comply with, तो ये सारे ऐसे वर्ड्स हैं जिनकी प्रीपोजिशन उनके बाद में फिक्स है, आपको लगानी ही लगानी होती है। चलिए और आगे बढ़ेंगे। ये अक्यूज के बाद में ऑफ लगता है और ये सारे वर्ड्स भी इसी कानून और कोर्ट कचहरी के काम से जुड़े हुए वर्ड्स हैं। अक्यूज करना, चार्ज करना, ब्लेम करना, तीनों का मतलब है किसी पे आरोप लगाना। कॉन्विक्ट का मतलब होता है किसी के आरोप को, गुनाह को प्रूव करना। एक्विट का मतलब होता है किसी आदमी को बाइज्जत बरी करना, गुनाह नहीं किया होने की वजह से। और एक्सोनरेट एक्विट का ही सिनोनिम है। ये वर्ड्स के मीनिंग तो आपको आने ही चाहिए, साथ में आपको ये भी पता होना चाहिए हर वर्ड के साथ में कौन सा प्रेपोजिशन लगेगा। कोई तरीका नहीं है इसको रटने का, मतलब समझ गए ना, वो लॉजिकली बताने का। आपको ये पढ़ पढ़ के ही आएंगे और मैं आपको लिख के दे देता हूँ, आप बार बार इन्हीं को देखेंगे। चार्ज के साथ में लगेगा विद, ठीक है, ब्लेम के साथ में लगेगा फॉर, कॉन्विक्ट के साथ में लगेगा ऑफ, ठीक है, और एक्विट के बाद में भी लगेगा ऑफ, एक्सोनरेट के बाद में भी लगेगा ऑफ, और साथ में फ्रॉम। फ्रॉम को प्रेफर करते हैं एक्सोनरेट के साथ, ऑफ भी लग सकता है, उसकी भी कोई दिक्कत नहीं है। चलो स्क्रीनशॉट ले लो इसका। फिक्स प्रपोजिशन बहुत सारे इकट्ठे हो गए आपके, बढ़े आगे। रेगुलर रीडिंग में बार बार आएंगे, आपको ज़्यादा रट्टे मारने की जरूरत ही नहीं है, रीडिंग करा करो रेगुलर। कह रहा है as the case depends mainly on documentary evidence, all of it forming part of the chargesheet filed in the case, the court really saw no need for her to be in judicial custody. कह रहा है क्योंकि जो केस है वो डिपेंड करता है मेनली डॉक्यूमेंट्री एविडेंस पे, कागजी जो है सबूतों पे। तीस्ता सेटलवाड़ की कोई जो, जो उन्होंने गुनाह किया है जिसके लिए वो अंदर है अभी हाल ही में, उसकी कोई सीसीटीवी फुटेज नहीं है, वो मेनली जो है कागजों में वो गुनाह बंद है। और कह रहे हैं सारी की सारे जो एविडेंस है ये, कह रहे हैं जो फॉर्म कर रही है एक पार्ट को चार्जशीट के जो फाइल की गई है इस केस में, ये सारी एविडेंस जो है चार्जशीट में डाली हुई है पुलिस ने। कह रहे हैं ये सारी एविडेंस जो है इसके ऊपर डिपेंड करती है ना। कह रहे इसलिए कोर्ट ने देखा कोई भी नीड को नहीं, किसी ज़रूरत को नहीं इस लेडी के तीस्ता सेटलवाड़ के जुडिशियल कस्टडी में होने पे। समझ में आई बात? सारे सबूत तो आपने कोर्ट के सामने पहले ही रख दिए हैं, सबूत कोर्ट के पास है और कोई सबूत आपके पास है नहीं, तो अब इसको चाहे अंदर रखो चाहे बाहर रखो, क्या फ़र्क पड़ता है केस पे, इसलिए इनको बाहर ही छोड़ना चाहिए। कोर्ट की वर्ब है सौ। और आगे बढ़ते हैं। कह रहा है further Mister Stalwart Stalwart has been subjected to custodial interrogation during a seven day police remand shortly after her arrest in June 2022। कह रहे इससे भी आगे जो मिस स्टालवर्ड हैं ये सब्जेक्ट टू हुई हैं। When you are subject to something तो आप उस चीज़ को एक्सपीरियंस करते हैं, आप उस चीज़ के अधीन होते हैं, उस चीज़ से गुजरते हैं। सर में दर्द हो रहा है तो you are subject to severe headache, है ना, सर में आपके पेन है। तो वैसे स्टालवर्ट जो हैं इनको भी एक्सपीरियंस करना पड़ा कस्टोडियल इंटरोगेशन को, या यूँ कह दें रिमांड को। और ये रिमांड हुई थी सात दिन की पुलिस रिमांड के दौरान। सवाल जवाब होते हैं इसमें, मारा पीटा भी जा सकता है। कह रहा है ये तब हुई थी जब उनकी अरेस्ट हुई थी जून 2022 में। कह रहा है ये भी इनके पास, इनके साथ हो चुका है। And she was not called in for further questioning ever since she was given interim bail by the Supreme Court in September. और कह रहा है उनको फिर कॉल इन भी नहीं किया गया, बुलाया भी नहीं किया और किसी क्वेश्चनिंग के लिए, सवाल जवाब के लिए, जब से उनको इंटरिम बेल दी गई, since she was given interim bail Supreme Court के द्वारा सितंबर 2022 में। तो आपने उनको अच्छे से रिमांड भी कर लिया है ना, कस्टड कस्टोडियन उनकी इंटरोगेशन भी कर ली, उसके बाद आपने उनको बुलाया भी नहीं, तो इसका मतलब क्या है, इनका केस जो है आपने मोस्टली जो है इन्वेस्टिगेट कर लिया है। अब इनको अंदर रखने से कोई भी आपका कोई बहाना नहीं बनता इनको अंदर रखने का। ये बार बार मैं इसलिए बोल रहा हूँ, हर सेंटेंस के पीछे का मीनिंग निकालो, वो ये क्या कहना चाह रहा है। स्टालवर्ड की वर्ब है had been subjected to, subject to आपने देख लिया है, फ्रेज होता है किसी चीज़ को एक्सपीरियंस करने को। तेज़ बारिश हो रही है आज, है ना, बहुत तेज़। शी की वर्ब है was called in, call in करना, किसी को बुलाना, सम्मन करना, इन्वाइट करना। शी की वर्ब है वॉज गिवन, पैसिव वॉइस में उनको दिया गया था इंटरिम बेल। इंटरिम बेल होती है जी प्रोविजनल या टेम्परेरी बेल, एक बार तो बेल दे रहे हैं, बाद में देखेंगे फाइनली आपको क्या करना है ना, ऐसी इंटरिम सी बेल इनको दी गई थी। चलिए और आगे बढ़ते हैं। कह रहा है in effect the three जज जज bench headed by Justice B R Gavai saw no real need to imprison someone during trial. कह रहे जी वास्तव में जो तीन जजेस की बेंच है जो हेडेड बाय है जस्टिस बी आर गवाई के द्वारा, कह रहे इस बेंच ने देखा कोई भी रियल नीड को नहीं, किसी भी सही ज़रूरत को नहीं, जो है किसी को इम्प्रिजन करने की, किसी को जेल में डालने की, और किस दौरान, उसके कोर्ट केस के दौरान। और क्यों, कह रहे जी क्योंकि solely because the police strongly argued that she had allegedly fabricated evidence and goaded victims of 2002 pogrom in Gujarat to level false charges against political leaders.
कह रहे वो सिर्फ इसलिए क्योंकि पुलिस ने जोरों शोरों से आर्ग्यू किया, वेहेमेंटली इस चीज़ को रखा कि ये बंदी जो है इसने एलिजिडली, इसने कथित तौर पे झुठलाया है, फैब्रिकेट किया है, फोर्ज किया है अपनी एविडेंस को, सारे सबूतों को, और इस बंदी ने गोड भी किया है, इंसाइट या प्रोवोक भी किया है, जैसे लकड़ी लेकर के करते हैं ना जानवरों को, विक्टिम्स को, शिकारों को 2002 के नरसंहार के गुजरात में, कि वो लेवल करें, वो सामने पुट करें फॉल्स चार्जेस को, झूठे आरोपों को, और किसके खिलाफ, पॉलिटिकल लीडर्स के खिलाफ उस वक्त के 2002 के, और वो इसलिए करें in a bid to implicate them in communal carnage, अपनी इस कोशिश में, अपनी इस बिड में, अपने इस मिशन में जो है इम्प्लिकेट करने का, आरोपित करने का, इम्प्लिकेट करना, किसी पे इम्प्लिकेशंस लगाना, और कब, इस पूरे कम्युनल कार्नेज में, इस पूरे सामुदायिक या रिलीजियस नरसंहार में। लंबा सेंटेंस है, छोटे छोटे पीस करके आपको मैंने बता दिया, एक बार रिपीट कर रहा हूँ, फिर स्ट्रक्चर देख लेना। तो एक B R, B R Gavai justice साहब हैं, उनकी एक बेंच थी तीन जजेस की, उन्होंने खुद ने बोला, बेंच ने एक फैसला दिया कि कोई भी ज़रूरत नहीं है तीस्ता सेटलवाड़ को अंदर रखने की उनके केस के दौरान। क्यों भाई, क्यों रखने की ज़रूरत नहीं है इस बंदी को? कह रहा है इसलिए सिर्फ कि क्योंकि पुलिस वाले ये कहते हैं कि ये बंदी जो है डॉक्यूमेंट्स को गलत करती है, फैब्रिकेट करती है एविडेंस को, और ये लोगों को उकसाती भड़काती है कि 2002 के दंगों में जो विक्टिम्स हैं, जो शिकार हुए हैं, जिनके घर वाले मारे गए हैं, वो अपने झूठे चार्ज जो हैं उस वक्त के पॉलिटिकल लीडर्स के खिलाफ लगाएँ ताकि उन लोगों को इम्प्लिकेट कर सकें, आरोपी बना सकें इस पूरे नरसंहार का। तो ये गवाई बेंच ने बोला था कि इसको अंदर रखने की ज़रूरत नहीं है। चलिए, बेंच की वर्ब है सो, पुलिस की वर्ब है आर्ग्यूड, शी की वर्ब है हैड फैब्रिकेटेड, फैब्रिकेट करना, फोर्ज करना, मैनिपुलेट करना, टेम्पर विद करना, झुठलाना, है ना, फॉल्सिफाई करना। और गॉडेड इसकी वर्ब है दूसरी, she had fabricated and she had guarded. In a bid to का मतलब होता है इस मकसद से, इस काम को करने के लिए क्या मकसद है, तो आप बताते हैं in a bid to. I study hard in a bid to crack my exam, मैं अच्छे से मेहनत करता हूँ इस मकसद से कि मेरा जो एग्जाम है मैं उसको क्रैक कर सकूँ। In a bid to, in order to, so as to, with a view to, सब ऐसे ही चलते हैं, चारों का मीनिंग सेम है। स्क्रीनशॉट ले लो इसको, सिर्फ बताने के लिए नहीं बता रहा हूँ आपको, मुझे तो आता ही है, है ना, आपको भी आना चाहिए। अब आ जाओ नेक्स्ट पैराग्राफ पे। कार्नेज आप देख चुके हैं, नरसंहार को, पोग्रोम को बोलते हैं। कह रहे the court posed some pertinent questions to the Gujarat police. कह रहे जी अब कोर्ट ने, कोर्ट ने जो है पुलिस की पोल खोलनी शुरू की। कोर्ट ने पूछा, पोज किया, खड़ा किया कुछ रिलेवेंट क्वेश्चंस को, कुछ अच्छे सवालों को गुजरात पुलिस के सामने। कोर्ट की वर्ब है पोज। पोज का मतलब होता है किसी चीज़ को खड़ा करना, लेकिन वो चीज़ ऐसी होगी जो नेगेटिव होगी और छू ना पाएंगे, नेगेटिव होगी और छू ना पाएंगे। रिस्क हो, क्वेश्चन हो, डाउट हो, प्रॉब्लम हो, डेंजर हो, चैलेंज हो, है ना, ऐसी चीज़ें जिनको आप टच नहीं कर सकते, नेगेटिव है, उनके लिए, उनको खड़ा करने के लिए पोज वर्ड का इस्तेमाल करते हैं।
चलिए अब सवाल बताएगा पुलिस से इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने क्या पूछे। कह रहा है the case of forgery and fabrication of evidence was registered shortly after the Supreme Court while rejecting a rights victim's plea had observed that those who had sought to malign the state government and its functionaries should be put in the dock. कह रहा है जो पूरा केस है ना स्टालवर्ट के खिलाफ, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस को झुटलाने का, फोर्जरी का, फोर्जरी मतलब चीज़ों को फोर्ज करना, फैब्रिकेट करना, फोर्जरी और फैब्रिकेशन एक ही बात है। पूरा जो केस है स्टालवर्ट के खिलाफ फोर्जरी और फैब्रिकेशन का, एविडेंस के, अ, सबूतों को झुटलाने का या उनको छेड़छाड़ करने का, ये रजिस्टर किया गया था शॉर्टली आफ्टर, बिल्कुल बाद में, शॉर्टली आफ्टर। और किस बाद में? जब सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट करते हुए राइट विक्टिम की प्ली को, एक राइट के जो शिकार था उसकी, अ, रिक्वेस्ट को सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑब्जर्व किया था, ऐसा कहा था कि वो लोग दोष जो कोशिश कर रहे हैं मलाइन करने की, अ, मलाइन का मतलब होता है किसी को आप, अ, बदनाम करते हैं, है ना, डिस्ग्रेस करते हैं, किसी के ऊपर छिट-, कीचड़ उछालते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला था कि वो लोग जो कोशिश करते हैं ना स्टेट गवर्नमेंट पे कीचड़ उछालने की, या इसके कार्यकर्ताओं पे, इसके नेताओं पे, इसके अफसरों पे झूठा कीचड़, कह रहा है उनको should be put in the dock किया जाना चाहिए, उन लोगों को कटघरे में खड़ा किया जाना चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने जब ये ऐसा कोई फैसला दिया ना, उस फैसले के कुछ घंटों बाद ही स्टालवर्ट पे भी केस बना दिया कि आप भी फैब्रिकेट कर रही हैं, फॉर्जरी कर रही हैं, है ना। इस फैसले का फ़ायदा उठाने के लिए कुछ घंटों में स्टालवर्ट पे एक अलग केस बनाया और उनको भी जेल में डाल दिया। केस की वो है रजिस्टर्ड, फोर्जरी आपको बता दिया, झुठलाना डॉक्यूमेंट्स को, एविडेंस, ये सुप्रीम कोर्ट की वो है हैड ऑब्जर्व्ड, दोज की वो है should be put in the dock. तो put someone in the dock का मतलब होता है किसी को कटघरे में खड़ा करना, डॉक वर्ड का मतलब ही होता है कटघरा, तो किसी को पुट इन द डॉक करेंगे तो उसको, है ना, कोर्ट में घसीट के लाएंगे। हु की वर्ब है हैड सॉट। मलाइन करना, किसी के ऊपर कीचड़ उछालना, डिफेम करना, डिस्ग्रेस करना, है ना। चलो फिर क्या हुआ, कह रहा है वही बात, पुलिस की बदमाशी। Miss Stallward had been arrested within a day and the court had questions about what investigation it had conducted within such a short time to justify her arrest. कह रहे एक ही दिन में स्टालवर्ट को अरेस्ट कर लिया गया इस सुप्रीम कोर्ट के दूसरे केस में फैसले के आने के बाद। यही केस स्टालवर्ट पे भी लगा दिया गया और कोर्ट ने फिर सवाल पूछे, उसके पास सवाल थे कोर्ट के पास कि कैसी इन्वेस्टिगेशन इस पुलिस ने की थी एक दिन के शॉर्ट टाइम में जो कि जस्टिफाई करे स्टालवर्ट के अरेस्ट को। आई बात समझ में, बहती गंगा में हाथ धोने का केस है ये। सुप्रीम कोर्ट ने कुछ फैसला दिया, एक दिन में वो केस स्टालवर्ट पे बना के स्टालवर्ट को अंदर डाल दिया। स्टालवर्ट का वो जो सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट बनी आपकी, इसकी वो है हैड बीन अरेस्टेड, कोर्ट की वो है had, the court had questions, court के पास सवाल थे। इट की वो है हैड कंडक्टेड, इट आया है पुलिस के लिए, है ना, सॉरी इन्वेस्टिगेशन के लिए, वो इन्वेस्टिगेशन जो इसने कंडक्ट की थी, investigation that it had conducted, that को यहाँ से निकाल दिया गया बीच में से।
चलिए और आगे बढ़ते हैं। कह रहे जी notably the apex court bench was of the view of the view that the high court order refusing bail to her contradicted itself. कह रहे सबसे नोटेबल बात तो ये है कि जो एपेक्स कोर्ट की बेंच है सुप्रीम कोर्ट की, वो इस नज़रिए की थी, इस व्यू की थी। When you are of the view, आप उस नज़रिए से किसी चीज़ को देखते हैं। तो कोर्ट का ये नज़रिया ये था सुप्रीम कोर्ट का कि हाई कोर्ट ने जो उनका ऑर्डर था रिफ्यूज़ करने का बेल को, इस लेडी को, तीस्ता को, बेल टू हर, ये ऑर्डर ही कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा था हाई कोर्ट को खुद को। ये ऑर्डर ही हाई कोर्ट को झुटला रहा था, है ना, उनकी बातों को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा था। क्यों? कह रहा है as it had initially observe that it can not go into the existence of a prima facie case, क्योंकि हाई कोर्ट ने शुरू में ही ऑब्जर्व कर लिया था कि ये कभी भी अंदर नहीं जाएगी, गो इनटू नहीं करेगी एग्जिस्टेंस में एक प्राइमा फेसी केस के। प्राइमा फेसी केस मतलब हमें ऐसा लगता है केस हो सकता है, हमें ऐसा लगता है इस आदमी ने ये किया हो सकता है, अभी आगे देखेंगे, इन्वेस्टिगेशन करेंगे जब करेंगे, अभी तो इसको अंदर डालो। तो हाई कोर्ट ने खुद का ऑब्जर्वेशन था कि ऐसा कोई भी केस जो है उसकी सुनवाई हम नहीं करेंगे जो प्राइमा फेसी हो, जो आपको लगता हो। करे लेकिन हुआ क्या, but had gone on to consider statements of witnesses against her. लेकिन फिर यही हाई कोर्ट आगे बढ़ गई, गॉन ऑन टू कर गई कंसीडर करने में, ध्यान देने में स्टेटमेंट्स को उन विटनेसेस की, उन गवाहों की जो तीस्ता के खिलाफ खड़े थे। तो इसी केस को जो हाई कोर्ट सुनने को तैयार नहीं थी, उसी में किसी गवाह के कहने पे तीस्ता को अंदर डाल दिया। तो हाई कोर्ट अपने आप ही अपने आप को कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट का कहना है। सुप्रीम कोर्ट एपेक्स कोर्ट की बेंच की वर्ब है was, when you are of the view, आप उस नज़रिए के होते हैं। ऑर्डर की वर्ब है कॉन्ट्राडिक्टेड, ऑर्डर अपने आप को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा था तो कॉन्ट्राडिक्टेड इटसेल्फ, है ना, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लगाया हमने। इट की वर्ब है हैड ऑब्जर्व्ड, इट आया है हाई कोर्ट के लिए, हाई कोर्ट ने ऐसा ऑब्जर्व किया था कि it can not go, high court can not go, ठीक है। इट की दूसरी वर्ब है had gone, it can not go into existence but it had gone into consider the statements. Prima facie मतलब देखने में, on the face of it, अंदर जाएंगे तो देखेंगे क्या होता है, लेकिन फेस से क्या दिख रहा है, that is called prima facie. थोड़े अच्छे लेवल के सेंटेंसेज है, घबराना मत भाई, पढ़ा रहा हूँ आपको जितना हो सके ईजी लैंग्वेज में इनको ब्रेक कर करके, है ना। चलिए कह रहा है जी, the ruling is yet another reminder that the order of bail must be the norm after considering whether the accused is likely to flee justice और will be available for trial. कह रहा है ये जो रूलिंग है ना, ये एक और रिमाइंडर है, एक और रिमाइंड करवाने वाली चीज़ है इस चीज़ को। दैट वो ये कि जो बेल का ऑर्डर है, बेल देने का जो आदेश है, वो नॉर्म होना चाहिए, रेगुलरली वही होना चाहिए 90% केसेस में, नॉर्म के हिसाब से, रूल के हिसाब से। और कब ये तब हो जब कंसीडर किया जाए इस चीज़ को, वेदर हाँ या ना जो अक्यूज्ड है कहीं वो लाइकली तो नहीं है फ्ली करने को जस्टिस को, कहीं वो संभावित तो नहीं है देश छोड़ के भागने को, जस्टिस को फ्ली कर दे देश के कानून से भाग निकले, और या फिर वो कहीं अवेलेबल होगा या नहीं होगा ट्रायल के लिए बाद में, कहीं ऐसा तो नहीं है वो कोर्ट में आएगा ही नहीं आएगा। और कह रहे अगर उसको एक बार फ्री कर दिया गया, इफ वंस फ्रीड, वो उस पोजीशन में होगा या नहीं होगा कि वो इन्फ्लुएंस कर सके, प्रभावित कर सके गवाहों को, विटनेसेस को, या फिर टेम्पर विद कर सके, छेड़छाड़ कर सके एविडेंस के साथ में, सबूतों के साथ में। तो ये सब चीज़ें जब आप कंसिडर कर लेना कि कहीं ये भाग तो नहीं जाएगा या भाग तो नहीं जाएगी, इसको बुलाएंगे फिर कोर्ट में आएगा या नहीं आएगी, या इसको छोड़ दें तो गवाहों को धमकाएगा या नहीं धमकाएगी, एविडेंस से पंगे लेगा या नहीं लेगी। जब ये कंसिडर हो जाए और सबका जवाब ना में हो तो फिर कोर्ट को बेल दे ही देनी चाहिए। यही नॉर्म है, यही आपका रूल है। भाई तीस्ता के केस में तो ये कोई भी केस नहीं बन रहा ना, वो देश छोड़ के भाग सकती, विटनेसेस ने सबने गवाही दे दी है, अब उनको क्या इन्फ्लुएंस करेगी, एविडेंस को तो पहले ही टेम्पर विद करने का केस बना है तो और कितना टेम्पर करेगी, है ना। रूलिंग की वर्ब है इज, ऑर्डर की वर्ब है मस्ट बी, अक्यूज की वर्ब है इज, फ्ली करना, ब्रेक फ्री फ्रॉम करना, break off, break free from करना ना, किसी चीज़ को तोड़ना, तोड़ करके बाहर निकल जाना, भाग जाना। अक्यूज की दूसरी वर्ब है will be, accused is likely and accused will be available. अच्छा, और अक्यूज की तीसरी वर्ब है will be. Freed यहाँ पे एडजेक्टिव है, वंस फ्रीड, एक बार जब उसको फ्री कर दिया जाता है। टेम्पर विद करना, मैनिपुलेट करना, फॉर्जरी करना है ना, वो सब उसी के सिनोनिम है, फैब्रिकेशन करना। कह रहा है while the gravity of the offence is a factor it need not be the sole consideration. और कह रहे हैं जो ग्रेविटी है किसी ऑफेंस की, किसी, किसी गुनाह की जो गंभीरता है वो एक फैक्टर है, उसको भी हमें देखना ही चाहिए। कह रहे हैं लेकिन ये सोल कंसीडरेशन नहीं हो सकता, अकेले अकेले इसी को कंसीडर नहीं किया जा सकता। ग्रेविटी की वर्ब है इज, इट की वर्ब है नीड नॉट बी। कह रहे हैं the trial in this case is set to begin soon in a sessions court in Ahmedabad. कह रहे हैं जो ट्रायल है, जो सुनवाई है इस केस में, वो सेट है, तैयार है शुरू होने में, बिगिन करने में बहुत जल्दी एक सेशंस कोर्ट में अहमदाबाद की। कह रहे हैं and one hopes, one hopes it will be या it will settle the question whether activist assisting victims ought to have been proceeded against on the charge of trying to implicate innocent political leaders. और कह रहा है हर आदमी अब यही होप करता है कि तीस्ता जैसे जो एक्टिविस्ट हैं, कह रहे हैं ये मामला सेटल होगा या नहीं होगा, ये केस सेटल करेगा नहीं करेगा, इस सवाल को आया ना कि तीस्ता जैसे जो एक्टिविस्ट हैं जो किसी गुनाह में असिस्ट करते हैं विक्टिम्स को, जो लोगों को, जो विक्टिम है, जो शिकार हैं, उनको हेल्प करते हैं, कह रहे क्या उनको भी प्रोसीड किया जाना चाहिए नहीं कि चाहिए, प्रोसीड अगेंस्ट करना, किसी पे केस चलाना, क्या तीस्ता जैसे एक्टिविस्ट पे भी केस चलाया जाना चाहिए कि नहीं चाहिए? इस चार्ज पे, इस आरोप पे कि ये लो-, ये जो एक्टिविस्ट हैं ये कोशिश कर रहे हैं गुनहगार बनाने की हमारे भोले बातें, भोले वाले नेताओं को। तो तीस्ता पे यही जो है सारा का सारा जो है ना लगा हुआ है पिछले 20 सालों से कि तीस्ता क्या करती है, गुजरात के दंगों के जो विक्टिम्स हैं उनके साथ मिल करके गुजरात की पॉलिटिकल लीडरशिप को इम्प्लीकेट करती है, जो बहुत भोले वाले पॉलिटिकल लीडर्स हैं। तो हर आदमी होप करता है शायद ये सवाल कभी ना कभी सेटल हो जाएगा।
वन की वर्ब है होप्स, इट की वर्ब है विल सेटल, एक्टिविस्ट की वर्ब है ऑट टू। प्रोसीड अगेंस्ट करना, किसी के खिलाफ कार्रवाई करना कोर्ट में। इम्प्लीकेट करना, किसी पे इम्प्लीकेशंस लगाना, आरोप लगाना। व्हेन यू इम्प्लीकेट समबडी, आप उसको आरोपी बनाते हैं, अक्यूज करते हैं। इनोसेंट मतलब भोला वाला। <coughs> चलिए रैप अप करेंगे सेशन को। एक्सक्यूज मी, फटाफट अपने क्वेश्चंस देख लो। हम्म, फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा है जी, किस केस में जो बेल का ऑर्डर है वो नॉर्म होना चाहिए, वो सामान्य कानून होना चाहिए इस पैसेज के हिसाब से। इनमें से कौन सा केस है जब बेल जो है मिली जानी चाहिए? ये कंसीडर करने के बाद में कि उसने एविडेंस को झुठलाया या नहीं झुठलाया, ग्रेविटी ऑफ द ऑफेंस है उसको प्राइमरी कंसीडरेशन बनाने के बाद में, या फिर जब अक्यूज इन्फ्लुएंस कर सके विटनेसेस को, टेम्पर विद कर सके वायलेंस के साथ जो एविडेंस के साथ में, उस केस में उसको बेल दे देनी चाहिए। या फिर जब उसको वो प्रूव हो जाए इनोसेंट और उसका को, कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड ना हो, तब उसको बेल मिलनी चाहिए। या फिर जब ये हो कि अक्यूज जो है देश छोड़ के नहीं भागेगा और हमेशा ट्रायल के लिए बुलाया जाएगा तो आएगा, इस चीज़ को इस्टेब्लिश करने पे उसको बेल दे देनी चाहिए। हिंदी में बता दिया है, एक भी बच्चा गलत नहीं होना चाहिए। अपना आंसर निकाल लो, फर्स्ट कमेंट में मैंने आंसर डाल दिया है। मेरे ख्याल से इसकी हिंट देने की जरूरत भी नहीं है, सीधी भाषा में पूछ रहा है बेल किस आदमी को दें, तो मुझे बताओ पांचों में से किसको मिले। आओ नेक्स्ट पे कह रहा है जी सुप्रीम कोर्ट का क्या रिएक्शन था गुजरात पुलिस के क्लेम को लेकर के, जो है कथित तौर पे जालसाजी करने का, फैब्रिकेट करने का, एविडेंस से छेड़छाड़ करने का तीस्ता के द्वारा। तो इन चारों में से पांचों में से सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला, तो ये बात अच्छे से आपने आर्टिकल में देख ली है। आंसर मैंने फर्स्ट कमेंट में डाल दिया है, मैच कर लो और जाके अपना आंसर निकालो। थर्ड में पूछा है जी put someone in the dock, इसको हिंदी में क्या बोलेंगे इस ईडियम को, हिंदी या इंग्लिश में जो भी लिख सको बताना। चौथे में पोग्रोम वर्ड का सिनोनिम पूछा है, ये कोई प्रोग्राम होता है, ओकेजन होता है, फैब्रिकेशन होता है, कार्नेज होता है, एश्यू होता है। चारों वर्ड्स के सिनोनिम आपको आने चाहिए, मीनिंग पता होना चाहिए। पांचवें पूछा है जी फेक डॉक्यूमेंट्स को प्रोड्यूस करने का जो काम है, जो एक्ट है, उसके लिए कौन सा वन वर्ड है। दो तीन वन वर्ड्स हैं, दो तीन आपको बताएं, एक लिख दो कि जो भी आंसर बन जाएगा। छठवें सातवें में दो एरर्स मिलेंगी, पहली एरर आपको मिल सकती है इस वर्ड के आसपास और दूसरी एरर दूसरी एरर आपको मिल सकती है इस वर्ड के आसपास। नेक्स्ट क्लास में आपसे मिलेंगे, आ, कल की संडे की कुछ स्पेशल करेंगे संडे को। Until then signing out.
Courses available हैं ऐप पे, जाके फ़ायदा ले सकते हो। टाइम रहते ही कोर्सेज का फ़ायदा लेना है, ऐसा ना हो लास्ट मोमेंट पे आकर के आप मैसेज करें सर पंद्रह दिन रह गए, एक महीना रह गया। अभी जब वक्त है पढ़ने का तो पढ़ाई पे पूरा ध्यान दो। कंटेंट सारा अवेलेबल है एप्लीकेशन पे, राइटिंग का, एसएससी का और बैंकिंग का। ऐप को जाओ, कमेंट सेक्शन से डाउनलोड करो, फर्स्ट कमेंट से लिंक रखा है। कोई भी क्वेरी हो, ये नंबर है व्हाट्सअप का, टीम से आप मैसेज करके बात कर सकते हैं।